Unreceptive का क्या अर्थ होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Unreceptive का अर्थ होता है कि जो रिसेप्टिव ना हो, यानी कि जो ग्रहणशील ना हो या जो नई बातें या नई इन्फॉर्मेशन को या उसे जो जानकारी है उसके अलावा किसी और जानकारी को जो मानने के लिए, सुनने के लिए या समझने के लिए तैयार न हो, उसे हम Unreceptive कहते हैं। यानी कि अप्राप्य, अविश्वसनीय या जो ग्रहणशील ना हो, यानी कि किसी भी नई जानकारी को या नई बात को या नई तरीके को जो एक्सेप्ट करने में, स्वीकार करने में आनाकानी करता है या नहीं करता है आसानी से, तो उसको हम Unreceptive कहते हैं। यानी कि Unreceptive is an adjective that describes someone or something that is not open or responsive to new ideas, suggestions और इन्फ्लुएंसेस। यानी कि कोई भी ऐसा व्यक्ति या वस्तु होती है जो नई चीज़ों के प्रति रिस्पॉन्सिव नहीं होता या नए सजेशन और नए प्रभावों को स्वीकार नहीं करता, तो उसको Unreceptive कहते हैं। It indicates a lack of willingness to accept और कंसीडर डिफरेंट पर्सपेक्टिव और इंफॉर्मेशन। यानी कि दूसरों के नज़रियों को या नई इन्फॉर्मेशन को ये जो Unreceptive होता है ये ग्रहण करने में या मानने में हिचकिचाता है या उनको नहीं मानता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि प्रबंधक टीम की किसी भी प्रतिक्रिया को स्वीकार नहीं कर रहा था, यानी कि टीम की किसी भी प्रतिक्रिया को जो है प्राप्त नहीं कर रहा था या ले नहीं रहा था और शायद ही कभी उसके सुझावों पर विचार करता था, तो आप कहेंगे the manager was unreceptive to any feedback from the team and rarely considered their suggestions. The manager was unreceptive to any feedback from the team and rarely considered their suggestions.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।